चात्रो आप सबको मेरा नमस्कार मैं रामकिष्णु हूँ आज मैं सचिदानन्द हेरानन्द वात्सयाइन द्वारा लिखित एक यात्रा वृत्तांत मौत की घाटी में उसका सार बताने जा रहा हूँ विद्यार तिकले इंदू नानू अग्ये और बरदिरो अंदू व्यात्रा वृत्तांता ये निदे मौत की घाटी में अगरा सारा मशोन हेला दुके बैस्ताइदेने पहले हम लेखक का परिचे देखेंगे सचिदानन्द हीरानन्द वात्सयाइम अग्ये हम अग्ये नाम से बला सकते हैं अग्ये का जन्म साथ मार्च 1911 को उत्तर प्रदेश के कुशी नगर जिले में हुआ तो उनका जन्म कुशी नगर में हुआ है कुशी नगर कहा है उत्तर प्रदेश में है और इनका जन्म कब हुआ साथ मार्च को और 1911 में इनका जन्म हुआ है सावर दा उम्बैनू रहनमन्दू मार्च एल रली वर जन्म आगी दे जन्मस्थाना उत्तर प्रदेश दा कुशी नगर उन्होंने कविता, कहानी, यात्रा वृत्तांत आदी में महत्वपूर्ण योगदान दिया है येनल बर्धिजारे उरू कवितेगलन बर्धिजारे कहानिया कथेगलन बर्धिजारे यात्रा उरुत्ता अंतेगलन बर्धिजारे उपन्यास बर्धिजारे उनकी काहानियों में वेक्तित्व क्वेक्तित्व ता था उसके मानसिक पक्षों को केन्री महत्व प्राप्त हुआ है इनका यात्रा वृत्तांत है अरे यायाव रहेगा याद एक बून्द सहसा उचली इदो योरु बर दिर्वा प्रवास कत नगलू आरे यायावर रहे गयाद एक बून्द सहसा उचली 1989 में कितनी नावों में कितनी बार के लिए भारती ज्ञानपीट पुरसकर प्राप्त हुआ है अप्रेल 1987 कोईन का स्वर्गवास हुआ यह लेख का संक्षिप्त परिचाए है अब हम सारा मशे देखेंगे अग्ये जी कहते हैं यहां मौत की घाटी एक जगह के बारे में बता रहे वंदो स्थान अदर बगगे प्रावासी स्थला दर बगगे हेलता है दा रहे यहके अधन सावीन कणिवेंत हेल बेकूँ सावीन कणिवेंत हेसर बरबेकार येन कारणायर भोवदू अधनेल्ल विस्तार वागी इदर लिए हेलता होगता रहे आप प्रमुका यरडु स्थान गले नी जला अधर बग्य हैलता रे नीम गागले इगा गोतागिर बहुदू प्रसिद्ध स्थाला कुलू मते मनाली उत्तर भारत लिबरवा प्रसिद्ध वादा प्रकृती या सवंदर्यवन ननी नोड बेकों रे वम्मे आदरु आ कुलू म मनाली ननी वो नोड ले बेकों ऐसे स्थानों के बारे में यहां वे बताते है कि ये स्थान अब मौत की घाटी बनने लगी है बन गई है अग्ये जी कहते है कि जिस कुलू मनाली को देवताओं का आंचल कहा जाता था देखिए अग्ये जी कहते है कुलू मनाली देवताओं का अंचल है अंदर न्या देवतेया सीरेया सेरगुईद्धागे नोड़ी वंदु सीरे नली सेरगुईद्धागे उसे देवताउं का अंचल कहा जाता था बरसो बाद उन्हें मौत की घाटी बने जैसी एहसास होने लगा वही देवताउं का अंचल मोत की घाटी लगने लगी है अदु एक मोत की घाटी अंदु सावी ना कणिवे अन्ता अनस्ताई जयंते नुड़ी अन्तहा प्रसिद्धस्थला याउददु वे जगह काउंसी है एक कुल्लू आवर मनाली दोनो साथ साथ है कुल्लू मनाली पहा संसार में इतनी वूंच नीच और असमानता है कि लेखक को लगता है कि सृष्टी करता भी आज रचनाक शेतर में ऐसे उतकर्श के आवसर पाता हो उन्हीं में सृष्टी करता है यहां लेखक का कहना क्या है लेखक कहना चाहते है कि सृष्टी करता सृष्टी करते समय अगर बाकी में केवल अगर बाकी या स्रिष्टी हागद रेनु बेरे बेरे स्थलगले लेदी अला बाकी जो जगहे है नस देखने लायक स्था ने वे सबी क्या है वे सबी उनके अनुसार मात्र निर्मान है सिर्फ निर्मान हैww कंस्ट्रक माडिझ दारहे हुर दुस्रिष्टी माडिवर अधिल्णा नो टी construction को वे creation को तुमबा वित्या साथे है च्च महत्वा create माड़ा दो कि रहते construct माड़ा दो नो बेरे दो नोड़ी ना हूँ अधे प्रकरा माडिर भोदू आधरे creation अंधरे आधिके विशेश वाद महत्वा इसास थान भारत में कुलू और मनाली है मनाली के एक cottage में लेखक एक दिन लिखते लिखते इतना ठक गए कि लिखना चोड़कर दीवार की और देखने लगे एक दिन लेखक कहां थे कुलू और मनाली गए थे मनाली के एक cottage में रह रहे थे तब वहां भी वेबाइट कर लिख रहेते, लिखते लिखते थक गई, बरिदू बर्दू सुस्ता दागा, अन्दू करनिटिनियस बरिता है दुष्ट ओ गंटिगल काला, सुस्ता दागा, आवर बरियोदन निलिस्तारे, लिखना छोड़ कर, दीवार की वर देखने लगे, लू मले कूट कूट ईश्ट लार्वार की वर देखने लगे, वहां दीवार पर लिखा था, हलदी गोड़े मेले नो बरवणिगे काणसता दे, किसी ने कुछ लिखा है, चे स्मरनी दिन और राते आरू स्मरनी दिन गलू मत्तो रात्री गलू और शिक्स मेमोरेबल डेस और नाइट्स यहार इरबोधू या की तरह बरदिरबोधू उस काटेज की दीवार पर किसने ऐसा लिखा होगा इवर गेवंदू योचने बरदू क्षिर्वागिरत्ते या के इतरह बरदिरबोधू पिछले वर्षि के किसी यात्री दलने इसे लिखा था अदू काटेजान मेले प्रती वर्षे यार अरू बरता इरता रे होगता इरता रे हागे बंदा यारो टूरिस्ट गळो अधना हागे बरदू होगी दारे लेखक उशे की गहराई में चले गए उनकी सोच में खलल पड़ी अधरने थिंक मारता मारता आवरो अधे अधरले मुलग होग भी टू गहराई में चले गए क्यों ऐसा लिखा होगा इसका क्या अर्थ होगा वे वो इत तो अभी लिख रहे थे ना तो उनका मन बदल गया अब वे बाहर घूमने गए वे वोर कोट पहन कर पहाड की चोटी की वोर साइर के लिए बढ़ने लगे मनाली गाउं लांग कर मनु रिखी के मंदिर के पास से होते हुए उपर तीन मील निकल गए कितनी दूर तक वे गए मनाली गाउं पास कर क्या है लांग कर जाना तंद अधर ना धाटी होग बेका गितू मनाली हली ना धाटी यूरू बेटत कड़े होकता है अधर है अल्यों देवस्ता नहीं दे मनु रिखी मंदिर का नाम क्या है मनु रिखी मंदिर है और उसके पास से होते हुए उपर च्छा जाने का नुमान होने पर नीचे उतरने लगे मेलक होदा गन्नस तो वो कतले आग बिड़ बोदू इननू मेलक होद रहे तुमबा कतले आदर वापस होगा दिक दारी ने गुतागा दिलवला तो ऐसा सोचकर वे नीचे उतरने लगे फिर भी कुलू के गाउ में पहु आग के पास बैठे बात कर रहे थे उस गाउं में मनाली गाउं के जभी लोग आग के पास बैठ कर बाते कर रहे थे बाते कर रहे थे मनाली गाउं के लोग लेख कहां से वापस आ रहे है पहाड पर से वापस आ रहे है कहां अपनी काटेज अचानक लेखके बूट के आवास सुनका बाहर आए हिल्ला जना कुद कुन मातारता इद्रला सभी लोग बैट कर बाते कर रहे थे न अचानक इनकी बूट के आवास सुनी यवरा बूट तो टप टपें साउन बरू तरला अचानक खेलिस कुण बिटो वे सभी बाहर आए और किसी अनिष्ठ के अनुमान में सीथकार ध्वनी करने लगे निकालने लगे जब वे जब लोग इनकी इनको देखा लेखको देखा तो उन्हें थोड़ा अनिष्ठ की सूचना मिली इसलिए वे सभी लोग वे मिलकर एक आवाज निकालने लगे सीथकार ध्वनी उन्हें ध्वनी अन्ना होरडस तायदा रंते ध्वनी न ले निर्बोदू और ये नो डेंजर रिदे अन्ता उन्हें रिती साइरन कुग दागे सीथकार ध्वनी करने लगे तो देखते ही देखते सारा गाव इखटा हुआ सारा गाव खटा हुआ उसमें भी पुरिश निवासी खड़े होकर स्थिर दृष्टी से देखने लगे सभी पुरिश बाहर आगए है लेकर का रास्ते के बीच में खड़े है और सभी इनको देख रहे है जैसे इनको क्या हम कह सकते है की घूर रहे है उन्दु गुराई से नोड़ता है दर यार इरुनु यह उन्या के इलिक बंदी दाने यी टेमलिया के इलिक दाने आर्च दली नोड़ता है दर है इनको देखने लगे गाओं के सारे पुरुश चैसव आदमियों की घृना की कलपना से ही सिहर कर लेकर भागते हुई अपने घर में घुसकर किवाड बंद करके लेखक देखने लगे तो चारो और लोग है तो छेसो लोग वहाँ इकटे हो गए है लगबग तो उनको देखते ही मन में डर उत्पन हुआ तो वे सोचे की शायद कोई अनिष्ट की सूचना है तो डर कर वे भाग निकले कहां भागे लिगे वोड़ होकता रहे अपने काटेज की वोर घर में घुसकर किवाड बंद करके होगी चिलका और नहाग कौन बिटो वे बैट कर सोचने लगे भाग लुहा की कुब बंद माड़ी होगी कूत खुंड योचने माड़क शुरू माड़ी द्रू या के उरू ननना gonna की गिरह ऐसी नोड़ता इद्रू क्यों ये सारे लोग मुझे इस तरह देख रहे थे क्या वजव हो सकती है उन लोगोंने सभी लोगों को क्यों खटा किया इसके पीछे क्या वजव हो सकती है या के ही गाई तू ये निर्भूध रूनता आखिर इस तरह का व्यवह उनके साथ गाहण वाले क्यों कर रहे हैं। प्रिशने गड़ो मनसर ली बरताई दे हेदरी के नूई दे उन्हें कोई कारण मालूम नहीं हो रहा था क्योंकि घृणा की कोई गुंजाईश उनको लेकर नहीं हो सकती थी क्योंकि लेकर तो एक उनका काम तो लिखना है और वे दूसरों की क्या बुराई कर सकते है अलवा और येन बेरे वरगे तोंदर माड़ा दुक साध्या ये इस्टे योचने माड़ी दरू क्यों उनसे वे घृणा करते है गाउम वाले यह बात समझ में नहीं आई क्योंकि वे एक लेखक जनतो है जिनमें हिंसा बिलकुल नहीं है अब लेखक वे रे वरगे हिंसे माड़ा दिक्या साध्या नहीं लालवा आरी ती वर योचने माड़ कोड़ता रहे तो योचने यावदू वंदू क्लूनो सिगो दिला यहा के जना नननना इतिरस कारद रि कद्रे अच्छानक वहां क्या हुआ उनके घर पर पत्थर की बारिश अंडर कलू तो राटा मारता है दर रहे खल मने मेले ला कल भी सारता है दर रहनते वर अगले दिन श्रीमान बैनन एक विक्ति का नाम है बैनन से अपना संदेह बताया तो उनसे मालुम हुआ कि पिछले साल जो लोग उस घर में आकर ठहरे थे उन्होंने गाउं की स्त्रीयों से कुछ छेड़ चार की थी अब उन्हें समझ में आ गया बैनन से मिलने के बाल क्यों लोगों ने उन्हें घरना की द्रिश्टी से देखा यहा के जना यूरुना तिरस्क्रा अद्रिश्टीन दा नोडी दरों ता इका गोत्ता आयतु ब्यानन हेली दरन्ते पिछले साल जो लोग आये थे ना जो प्रवासे आये थे ना वे या उन्हों लोगोंने यहांकी स्त्रीयों के साथ छेड़ चार की थी अन्दु इल्लिना स्त्रीयर जोतिनली केट्टद आगी नड़कोंडी दरों अधिक कागी यी जना येन माडी दरे अधे थरद वेक्टीन मत्ते बंदी दाने अन्तरन कोंड बेटो निमन आद्रिश्टीनली नोडी दरे मनाली के लोग बड़े अभिमानी होते है और बहल स्वाभिमानी गळू अधिक्या और गी दू इस्टा आगा दिला अधिक्या औरों इथरद निमा मेले अठेक माडी दारें तहेल तरे ये इसी बात नहीं सह सकते अब तो उस घर में आने वाले प्रत्येक विक्ती पर संदे करने लगे है अधिकी मने के आकाटे जिगे आरे बरली यलर मेलो अधे तरनोडी वबर केटकेल समाडी दरे बेरे यलर मेलो अनुमाना पड़ा थर आगू तलवा हागया गी दे आकाटे जिगे बरो रेला के टो रेंता मनोभावने ऐसी मानसिक स्थीती उनकी हो गई है इस तरह वे सोचने लगे है अब तो उसकर में लेखका परिचाई गाउं के मुख्या से कराया गया बैने ने क्या किया मुख्या के पास लेखको लेखकर उनसे परिच्छाई करपाया या मुख्या HIM कुछ दर आगा और एसे कोई गंदा काम भी वे कभी नहीं करते यह तरह यहला परचे यह माड़सीद में ले स्वल्पाय वरिगे समाधाना आयतू संदेह दूर हुआ तो गाउं का एक लड़का लेखको कुछ सब्जी आवर शहद दे गया सब्जी आवर शहद तो यह खुश हो गए कम से कमुझ परचे लेखको कुछ सब्जी आवर शहद तो यह खुश हो गए कम से कम मुझ पर उन्हें येकीन तो हुआ कि मैं बुरा आदमी नहीं हूँ नानु केटा मन शाला नानम के बनतला अश्टू साकोंता है लिए समाधाना पटकोंता रहा और कुशी नहीं आगोता हो गी फिर भी आगे कभी गाउं की तरफ जाने की हिम्मत नहीं जुटाई आहाद रू संजे टाइम आदमेल मत्ते है आव उरी नकड़े होग धैर्या यावत तो माड लेला कभी उन्हें इसासा हसी नहीं किया तीन दिन बाद लेख घर के बरामदे में बैटे हुए ते मूर दिना आएतु मूर दिना आदमेली अल्ले वरांड़ दल्ली कुथ कुण्डू योरू येनो केलसा माड़ता है दरे बैटे हुए थे एक अजनबी पहाडी आदमी आया नोडिकेट्टावरू वल्लेवरू य खड़ा होकर बताने लगा कि अगर वे किसी प्रकार की सबजी चाहते है तो वह ला सकता है वह अजनबी लेखक से कहता है अगर आपको किसी तरह की सबजी चाहिए तो मैं लेकर आओंगा अंड़ नानुतंद कुरतीनी निम्गे बेकर हेली साथ ही उसने बे शर्मे से यह भ रखते है तो उसका भी बंदोबस्त वह कर सकता है साथ ही साथ उसने और एक बात बताई वह क्या है अगर कोई दूसरी इच्छाप रखते है अंदर निम्गे इनना दू बेरे आसे इद्रे इनना दू बैसता इद्रे अधनू नानू वेवस्ते माड़ी कुरतीनी अंदर न आधन वहेंडू हेंडू हेंड़ी नबयके इरबो देनो अधुन ना आनू वेवस्ते माड़ी कुरतीनी अंता वंदू बेशर्म होकर निरलज्य होकर वह बता रहा है बेविक्री से हेद्री केने लानू यष्ट्टू बोड़न तो बिजनेस माड़ात रहा उनू मातारता है दने तो इच्छा रखते है तो उसका भी बंदो बस्तवा कर सकता है निम गेना रुबे कौन रहे ले नानू आव्यवस्ते ना रहे नानू माड़तीनी अंता है दने जिस बेफिक्री से उस अजनबी ने लड़की लाने की बात कही लेख का मातारतन का समशे हुआ उनू मन हुआ कि उसे माचान से धकेल दे लेकिन ऐसा ना कर सोच में पड़े कि आखिर इस प्रदेश में भावहीन होकर लोग कैसे बात करते है और इंदे या आगले उन्हें धूड वरगडे कलस पिड़ना अंता खोपा बनता थे लेकिन उन्हों ऐसा नहीं किया क्योंकि लेकर तो एक शांती प्री है तो वे ऐसा नहीं कर पाते थे और सोचने लगे कि यह भावहीन होकर लोग ऐसे कैसे जीते हैं अन्द भावने गले लवाहागा दे वर गे इदेन उन्द ब्यवाहार दरीती माटकून बिटी दारलवा अंताहले बेस रागी वे सोचने लगे कैसे बा खाबर नहीं लगने देगा आउनुनोड ये श्टोंद ओनीगे नाची के किट्टा उन्द लेखक ने उसे किसी तरह बाहर निकाला लेखक तो तंग आ गए थे उसे बाहर निकाल दिया उन्हें लारेंस की कही बात याद आई कि मनुश्य की बू मनुश्य को असा ही हो गई मनुश्य की बू मनुश्य को ही असा ही हो गई ही मनुश्य ना वासने मनुश्य निके असा ही उन्हों तरोष्टू केट्ट दागी दे अंदरे मनुश्य मनुश्य नने हेट माडस्तिती बन बिटी दे अंद आश्टों दू केट्ट तना मनुश्य नली तुम कोड़ता है द अग्ये जी मनाली का वह मकान छोड़ कर नीचे नई बस्ती धाना में आ गई और गया लिसाग काई तु इंता जनरज मद्येरोद बेडान सी वेवाहां से नीचे आ गई और एक बस्ती में आ गई इनन दू हली के बरतारे उसके बस्ती का नाम था दाना दाना में आ गई बैनन साहب ने अपने बंगले का आदा इसाइन को दिया था वहां ब्यानन साहब रहते थे उनके घर में आदा हैसा इनको उन्होंने दे दिया था बार्थवा?. बिटकोटी दरनते उन दिनों काफी डाक उन्हें आती थी युरू प्रसिद्धा लेख करू कभी गललवा युरू के तुम्बा पोस्ट बरता इतनते लेटर्स कल तुम्बा बरिता इतरू रीडर से ला आती थी डाक अन्र पोस्ट एक दिन चिट्टीयों को फेंकने के लिए साइर के लिए जाते वक्त पूरा खच्राई कटा करके नदी में डालने चले पेपर लेटर से लवोद आद मेली निन माड़ा दो ये श्टिव साइट कोड़का गुते अदने लवोद याद मेल तोगोंड होगी ही को संजे टेम वाकिंग होगता इद्रलबा शाम के समय वे मत्र गळंन्नों तोगंडू होर अट्तार अरते दाना और मनाली weakest वाल ही नदी के पुल पर खडएते धाना मतल मनाली विट्टMusic दाना दल मेंधी द residारल्यला अंथिदल्य वंदво बिडज में अंगोंड़ खडए तो बी उनकी नघर एक अँ्छिए है ऑmäß ढून्ह पर खड एक ऐग लो इंडीयन वहाँ आया वा यंगा पता नदे उस वेकति ने क्या किया वेंग्य से कहा लेख करे नुविट्ख रे लेटर बिशार तीद्रला बृडजें नमेले निट कोंड़ा नदीके इस इन्वे डेकर उस अंग्लो इंडीयन ने कहा वेंग्य से नोडि वेंग् यावथर मनस्तिती आगित्तो ओनादि कि इदो एक्जम्पल विसवेगती एङॉडु OEM किसी की थाक में खड़े हो या न गुप si gel our prayer वेटिंग फोर समबडी moder यावद car स्वेड आ उपने कोई seven the family कु Vlog लेकों को बहुत बुरा लगा इस्ट बेसर आगिर बहुत बुरा लगा देवताओं के अंचल में रहते हुए भी उन्होंने देखा कहीं किसी तरह घुमने को स्था नहीं देवताओं का अंचल है कितनी आराम से वे रह सकते थे लेकिन कहीं भी वे घुमने जाते तो उन्हें एक ना एक बुरा अनुभव ही मिलता था आज देवताओं का अंचल अपना विस्तार भूलकर मौत की घाटी का नाम अपना रहा है इगा आज देवतेगल सेरुगु होगी सावी नकणिवे आग बिटिदे हम समतल भूमी पर रहने वालोंने ही पहाडी इलाकों को शायद धूशित किया है यारू नाव प्लेंस अनने समत्त भूमी नलिर्थी वल्ला नावेनो टाइम पास इगे प्रकृति नोड़ दिक्यें तो होगी अन्तह प्रदेश कलना हाल माट बिटिदी व्या अननौ अनुमाना लेख करिगे बरुत तंते हमने ही ऐसे इलाकों को ऐसे स्थानों को दूशित कर दिया है एक बार अग्ये जी अपने अतिती और मित्रों के साथ रोह तंग की यात्रा पर निकले रोह तंग ये नाम याद रखी है वन्सला अग्ये इनमार तरेवर मनगे गेस्ट सेला बंदीदर अंते फ्रेंड्स सेला बंदीदरू उनको लेकर रोह तंग की आत्रा पर निकल गये रोह तंग नोनुम प्लेस इगे हिल्ली स्टेशन अदुवे वहां पर निकल गये बार हजार फुट की उन्चाई पर 12,000 फिट हैटली इदे दो उन्चाई पर बर्फ मिली किसी चोटी के निकट पहुंचे अंड़ हन्नेलटु साविर अडिकल एत्तर दवंदू पीक गेवरु होगी दारे रोह तंग की ब्रसिद्ध हवा चलने लगी अल्याब बीसो गाली तुम्मबा फेमस इतनी घा तक थी कि मौत की घाटी नाम का मुख्ष्टे उसी से मिला है या के इदे के टाइटली कोटी दारे शीर शेक कैसा क्यों दिया है मौत की घाटी रोह तंगली येनू हन्नेर सा और इनली और इदर आला आगा येनू गाली ब गाली बीस्ती ताल जोरा गी अद इनना भचा वगो के आगली शीत गाली नो डिये शीत गाली इननली बचा वगो के साध्याने इल्ला अन्ता परिसी दिगे और इसी का कॉन बिटी तरे दो घंटे तक वे कहीं हिल नहीं पाए करीब दो घंटे बीतने के बाद आगे बढ़ चार बजे तक सारा दर्शी बदल गया चार बज़ते बज़ते दर्शी ही बदल गया नाम का किसी तरह बर्फ में से निकलकर आगे बढ़ना चाहते थे लेकिन मुशिछ हो रहा था आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन बहुत मुश्किल हो रहा है साथी छूट गए थे जब हवा बहने लगी थे सारे साथी छूट गए साथी छूट गए थे लेखक अर्ध चेतना वस्तामे थे कोई नवा गंत्तुक जो लाहुल के सिवील सर्जन थे नोड़ी देवरेनो इवरगे इवरगागे उप्रन कलसी दार नोड़ी लाहुल में एक सिवील सर्जन रहे थे थे उन्से मिले वे आये वहाँ और मेल इन्दा इलकोंडो केलगडे बरता है दरू और उनके उपचार से थोड़ा होश आया और सुल पईवर ना उपचार माड़ी दे दागे सुल पईवर गे प्रग्ये बंतू होश आया लेखक मोथ के मुँँ में जाते जाते बच गए थे सावी ना दवड़े के होगता होगता बचावा की दर नोड़ी और रेना दू बर्दली लांदी दे सिविल सर्जन लेखक जरूर वहीं मर जाते उन्हें लगने लगा की मानो कितना मूर्ख है अदाद मेल वापस मन मेल योचने मारता रहनते बे सोचते है मानो कितना मूर्ख है हल्वा स्थाई तो ना होने पर भी कायम रहना चाहता कोई स्थर नहीं रह सकता कोई कायम नहीं रह सकता हस्थाई है जीवन हमारा फिर भी सोचता है कि मैं हमेशा के लिए यहां रहता हूँ नश्ट और शगल कड़े कर गो ले इरतीन ना थर योचने मारता नंते नश्ट होते हुए भी नया स्रिजन करना चाहता है हम नश्ट होते है फिर भी हम नया स्रिजन करते है जो नश्वर होकर भी ईश्वर है हम ही नश्वर है लेकिन हम ही ईश्वर है यागे नव स्रिष्टियन मारती वी अन्दे वसा होसा जन्रेशन नाव श्रिष्टी मारती वला अधकागी नाव नश्वरा दुरू नाव ईश्वरा आगे दिवी इससे भढ़कर कोई सत्य मौत की घाटी में जाना जा सकता है बिल्कुल नहीं यही जीवन की सच्चाई है इदि किन्त दोड़ सत्यवन नाव ति की यात्रा के संधर्ब में अब जो अनुभव उन्हें प्राप्त हुआ उसके बारे में इस पार्ट में इस यात्रा वृत्तांत में उन्होंने लिखा है सुनने के लिए धन्यवाद